हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने Infinix Note 30 Android mobile phone में आप अपने ब्लूटूथ की keeps stopping प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कई बार ऐसा होता है ना कि जब भी हम अपने मोबाइल फ़ोन के ब्लूटूथ को किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ जब कनेक्ट करते हैं ना, तो हमारे ब्लूटूथ के पेज पर जो है ना keeps stopping लिखा हुआ आ जाता है। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको करना क्या है, देखिए दोस्तों, सबसे पहले आपको अपने ब्लूटूथ को बंद करना है और यहाँ पर आपके मोबाइल फ़ोन का जो एयरप्लेन मोड होता है ना, इसे आपको चालू कर देना है, ठीक है। एयरप्लेन मोड को आपको कम से कम पाँच या दस सेकंड आपको चालू रखना है, इसके बाद आपको इसे बंद कर देना है, ठीक है। ये एक छोटा सा प्रोसेस है, आपको इसे एक बार करके देख लेना, इससे भी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस करना क्या है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेटेड है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है ना कि हमारे फ़ोन के सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर कभी अपडेट आता है तो कभी कभार पता नहीं लग पाता है। तो मोबाइल फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर होता है ना, वो अपडेटेड ना होने के कारण भी हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में कुछ प्रॉब्लम्स आने लग जाती हैं। तो आपके मोबाइल फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर है वो आपका अपडेट है या नहीं, आपको चेक कैसे करना है। देखिए इसके लिए आपको ना सबसे पहले तो मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है, ठीक है। इसके बाद आपको मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको सबसे नीचे की साइड है सिस्टम पे टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको ये सिस्टम अपडेट पे टैप करना है। अब इसके अगले पेज में आपको नीचे ऑनलाइन अपडेट पे टैप करना है, ठीक है। अब यहाँ पर आपको जो है ना इस वाले पेज पे अगर कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप कर देना है। इससे आपके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट हो जाएगा और आपके ब्लूटूथ की keeps stopping की जो प्रॉब्लम है वो आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको है ना अपने मोबाइल फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करना है, ठीक है। देखिए दोस्तों आपको अपने कई बार ऐसा होता है ना कि हमारे मोबाइल फ़ोन की जो नेटवर्क सेटिंग होती है ना, कभी कभार ये ठीक तरीके से काम नहीं करती है, जिसके कारण हमारे ब्लूटूथ में keeps stopping की प्रॉब्लम आती है। तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करने के लिए फ़ोन का आप सेटिंग पेज ओपन करिए। इसमें आपको ना सबसे नीचे आपको ये सिस्टम पे टैप करना है। इसके अंदर आपको रीसेट ऑप्शन मिलेगा, इसे टैप करना है। इसके अंदर आपको सबसे ऊपर reset wifi mobile and Bluetooth पे टैप करना है। तो आपको जो है ना अगले पेज में नीचे की साइड रीसेट सेटिंग का ऑप्शन टैप करना है। इसके अगले पेज में दोबारा से रीसेट सेटिंग पे टैप करना है। तो आपको नीचे यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा थोड़ी देर में, ये देखिए network setting have been reset. इस तरीके से आपको है ना मोबाइल फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करना है, जिससे आपके ब्लूटूथ की keeps stopping की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर जो है ना आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट करना है, ठीक है। मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करने के लिए आपको मोबाइल फ़ोन के साइड वाला पावर बटन उंगली से दबा के रखना है। आपकी स्क्रीन के सामने ना एक पेज ओपन होगा इस तरीके का, इसमें आपको रीस्टार्ट पे टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फ़ोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है कि हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई कमी आ जाती है तो कमी जो है दूर हो जाती है, ठीक है ना। आप अपने फ़ोन को एक बार रिस्टार्ट जरूर कर लीजिए। अब इसके बाद अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन की एपीएन सेटिंग को रीसेट करना है, ठीक है। एपीएन सेटिंग को रीसेट करने के लिए फ़ोन का आप सेटिंग पेज ओपन करिए। इसमें आपको सबसे ऊपर ये SIM card and mobile network पे टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको अपनी सिम सेलेक्ट करनी है जिस कंपनी की है, ठीक है। इसके अगले पेज में आपको सबसे नीचे एक्सेस पॉइंट नेम पर टैप करना है। इसका अगला पेज आपका एपीएन का होगा। इसमें सबसे ऊपर ये थ्री डॉट पर टैप करना है। एक पेज ओपन होगा छोटा सा, रीसेट टू डिफॉल्ट पे आपको इस पर टैप कर देना है। तो आपको यहाँ पे नीचे लिखा हुआ आ जाएगा, ये देखिए रीसेट डिफॉल्ट एपीएन सेटिंग। तो इस तरीके से आपको अपने मोबाइल फोन की ना एपीएन सेटिंग को आपको रीसेट करना है, जिससे आपके ब्लूटूथ की keeps stopping प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी, ठीक है।
अब दोस्तों सबसे आखिरी प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज फ़ोन को रीसेट नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए आपको मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में सबसे नीचे सिस्टम पे टैप करना है। इसके अंदर आपको रीसेट ऑप्शन मिलेगा, इसे टैप करना है। इसके अंदर सबसे नीचे erase all data factory reset पे टैप करना है। इससे आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा और आपके ब्लूटूथ की keeps stopping problem जो है वो सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फ़ोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके मोबाइल फ़ोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है कि आपके मोबाइल फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद ही आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है। इस वीडियो में मैंने आपको जितना ही प्रोसेस बताया ना सारे आपको यूज़ करने हैं, तो इससे आपके ब्लूटूथ की keeps stopping problem जो है वो सॉल्व हो जाएगी, ठीक है।